क्या MarksansPharma में जिन लेवल्स में वो ट्रेड कर रहा है उसमें निवेश करना सही रहेगा या नहीं? इस सवाल के ऊपर आज मैं जवाब देने की कोशिश करूंगा। ये थोड़ा काफ़ी शॉर्ट एनालिसिस होने वाला है दोस्तों। MarksansPharma के ऊपर एक कह लीजिए पूरी डिटेल्ड, डिटेल्ड एनालिसिस मुझे लानी है, बट समय के अभाव की वजह से मैं ला नहीं पा रहा हूँ। लेकिन अभी आपके साथ शॉर्ट एनालिसिस आने का मेरा सबसे बड़ा मकसद ये है कि मुझे ये लेवल्स बहुत पसंद है, जिस लेवल में MarksansPharma भी ट्रेड कर रहा है और जिसका आसपास सपोर्ट है इसका, मुझे लग रहा है for a longer term investor, ठीक है, मैं लॉन्ग टर्म निवेशकों की बात कर रहा हूँ, उनके लिए मुझे ऐसा लगता है MarksansPharma में निवेश करना करंट लेवल्स में काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो सकता है। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक डिस्क्लोजर के रूप में बता दूं कि मेरी खुद की पर्सनल होल्डिंग MarksansPharma में है, ठीक है, इसीलिए आपको अगर लगे कि मैं थोड़ा बायस बात कर रहा हूं तो आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको बताऊंगा कि मुझे इन लेवल्स में MarksansPharma क्यों पसंद है और मैं, मेरा जो रैशनल है खुद निवेश करने का वो एटलीस्ट टू टू थ्री ईयर है दोस्तों, एटलीस्ट मैं कह रहा हूँ, ठीक है। तो इस चर्चा के ऊपर मैं आज आगे बढ़ूंगा कि MarksansPharma में निवेश करें या ना करें। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amitabh Mishra और आज बात करने वाला हूं मैं MarksansPharma में निवेश की। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं MarksansPharma में इतनी बड़ी गिरावट क्यों हो रही है। उसका रीजन है, मुझे जो लगता है वो है दोस्तों, सबसे पहला ये एक स्मॉल कैप कंपनी है और स्मॉल कैप कंपनी में जब बाजार में अनिश्चितता रहती है या कह लीजिए थोड़ा सा बेरिश या साइडवेज बाजार जाता है तो स्मॉल कैप्स में सबसे ज़्यादा आपको दबाव देखने मिलता है और इसीलिए आपको MarksansPharma में अब काफ़ी ज़्यादा दबाव देखने मिल रहा है, ठीक है। दूसरी चीज़, ये जो बिजनेस में दोस्तों आप कह लीजिए एपीआई बिजनेस में ये है, ये पेन रिलीफ जो इनके पास बिजनेस है, इनके पास पेन रिलीफ का भी बिजनेस है, ये एंटी डायबिटिक मेडिसिन भी बनाते हैं, ठीक है। लेकिन सबसे बड़ा चंक इसका, इनका अगर आप मानेंगे तो वो है पेन मैनेजमेंट में, जो लगभग थर्टी परसेंट है दोस्तों, ठीक है। तो जो अमेरिकी बाजार थे वहाँ पे जब आप कह लीजिए, अ, बहुत ज़्यादा कोरोना की प्रॉब्लम्स चल रही थी और तब इतना ज़्यादा आप कह लीजिए मेडिसिन की सेल्स हो रही थी, उस समय क्या हुआ, इन्हें बहुत ज़बरदस्त सेल्स के नंबर मिले। इतने ज़बरदस्त सेल्स के नंबर मिले कि स्टॉक जो शेयर था वो एक अनप्रेसिडेंटेड रैली दिखाया और 52 वीक हाई के आसपास लगभग 89-90 का इसका अगर आप देखेंगे तो 52 वीक हाई था। हाँ जी हाँ दोस्तों, एटी नाइन, नाइनटीन नाइंटी टू ऐसा कुछ था। और अब वहां से ये स्टॉक गिरते गिरते आज पैंतालीस रुपए में आ गया है। क्यों ऐसा हुआ है? देखिए, सबसे मैं बता दूं, एक कहते हैं ना दोस्तों, स्टॉक से उसकी वैल्यूएशन जब बहुत ज्यादा हो जाए तब उसमें एंट्री मत कीजिए, और जब वो काफी ओवरसोल्ड सेशन में कह लीजिए ओवरसोल्ड रीजन में चला जाए, ठीक है, तो मैं आपको बता दूं, मुझे पर्सनली लग रहा है ये स्टॉक इन लेवल्स में I pretty much like it. Stock सात की पी में ट्रेड कर रहा है दोस्तों, और कम आप कह लेंगे अगर एवरेज देखेंगे इन कह लीजिए इंडस्ट्री की तो 24 है।
कहाँ ये स्टॉक 7.87 में अगर स्टॉक की पी में ट्रेड कर रहा है, इस समय इंडस्ट्री की पी काफ़ी कम है। और 2000 के आपको मैं बता दूं दोस्तों, 2000 की इसके पास, 2000 की मार्केट कैप के सामने इनके पास कैश रिजर्व 1000 करोड़ से ज़्यादा है दोस्तों, ठीक। यानी एक कंप्लीटली कैश रिच कंपनी है। डेट टू इक्विटी 0.04% है। ये देखिए, ये वो चीज़ें होती है ना जो कह लीजिए आप काफ़ी ज़्यादा देखी जाती है लॉन्ग टर्म निवेश की कंपनी के ऊपर। एक कैश रिच कंपनी है, आर ओ सी, आर ओ ई बहुत ज़्यादा अच्छी है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की मैं बात करूं आपसे 20% से ऊपर है। कुछ समय से पिछले एक दो क्वार्टर से कम दिख रहे होंगे प्रेशर में, क्योंकि जो इनपुट कॉस्ट है वो लगातार बढ़ रहा है दोस्तों, ठीक है। और मैं आपको एक चीज़ समझाता हूँ, MarksansPharma आप सिर्फ इसलिए प्लीज़ निवेश मत कीजिए कि सिर्फ ये पैंतालीस रुपए का स्टॉक है, ठीक। आप इस पे निवेश करें इसलिए करें कि आपको इसमें पैसे बनाने फॉर अ लॉन्गर टर्म। मुझे लग रहा है कि अभी भी थोड़ी बहुत इस पे दबाव देखने को मिलेगा और 42, 40 के आसपास बहुत तगड़ा सपोर्ट है इसका दोस्तों। और मुझे लगता है पिछली बार जब आप कह लीजिए 42 के आसपास आया था, वहां से वापस से बाउंस करके लगभग 52 के आसपास से वापस से गिरावट दिखानी शुरू किया है। तो कुछ समय तक मुझे लगता है निचले स्तर में 40, 42 और ऊपरी स्तरों में 52 <clears throat> एक ऐसा रेंज है जहां पे ये स्टॉक ट्रेड करता रहेगा। इसीलिए आराम आराम से इत्मीनान से एक्यूमुलेट कीजिएगा, एक साथ निवेश करने की गलती प्लीज मत कीजिएगा। बाजार आपको बहुत मौके देगा इस स्टॉक में निवेश करने के। और अगर आपको बहुत ज़्यादा सेफ देखना है आप Q4 का इंतजार कर सकते हैं, ठीक। अगर देखिए पिछली बार Q4 में क्या हुआ था ना, आपको याद हो, MarksansPharma के रिजल्ट बिल्कुल भी खराब नहीं थे, MarksansPharma के रिजल्ट काफ़ी अच्छे थे। और अगर कई लोगों को अच्छे नहीं भी लगते सेल्स, क्योंकि, अ, मार्जिन के साइड में थोड़ा प्रेशर था, तो एवरेज थे। प्रॉब्लम ये हुई थी कि जो दोस्तों कहते हैं ना कि यूएसएफडीए, उनकी तरफ से कुछ एक कह लीजिए आप एक प्रिकॉशनरी, अ, कुछ चीज़ें रिलीज की गई थी बात करने की कि भाई यहाँ यहाँ कुछ आपको डायरेक्शन दिया जा रहा है कि आप कुछ चीज़ सुधार करें, और उसको प्लस थोड़ा बिलो एवरेज आप कह सकते हैं रिजल्ट को जो निवेशकों हैं या बाजार ने बहुत निगेटिव लिया और बहुत ज़्यादा पिटाई हुई स्टॉक की, और उस पिटाई से अभी तक स्टॉक उभर नहीं पाया है। और आपको पता होगा पिछले एक से दो महीनों में बाजार बहुत ज़्यादा नेगेटिव टेरिटरी की ओर है और फार्मास्यूटिकल पूरा होल एज अ सेक्टर थोड़ा सा ठंडा पड़ा हुआ है, क्योंकि पिछले एक से दो सालों में इसने बहुत ज़्यादा रिटर्न कमा के दिए हैं फार्मास्यूटिकल कंपनीज ने। और देखिए एक लॉन्ग टर्म निवेशकों को तो ऐसे ही मौके की तलाश होती है कि एक अच्छी कंपनी, एक अच्छी कंपनी को आप आराम से बहुत अच्छे लेवल्स में एक्यूमुलेट करें, और इसीलिए मैं इसे काफ़ी लंबे समय से आराम से एक्यूमुलेट कर रहा हूँ। लेकिन मैं फिर कहूँगा मेरा rationale for a long term है दोस्तों। अभी भी स्टॉक में थोड़ी सी मुझे कह लीजिए वीकनेस दिख रही है, 40-42 के अराउंड ये स्टॉक काफ़ी अच्छा है और बार-बार वहाँ से एक तगड़ा बाउंस करता है।
और इसीलिए कहूँगा लॉन्ग टर्म की सोचें। MarksansPharma के ऊपर मैं एक डिटेल्ड कंप्लीट एनालिसिस वीडियो लेकर के आऊँगा, जहां मैं आपको हर एक चीज़, हिस्ट्री, फ्यूचर, तमाम चीज़ों के साथ आपको रूबरू कराऊंगा। ये शॉर्ट एनालिसिस इसीलिए बताने का मेरा मकसद था। इन लेवल्स में प्लीज़ लॉन्ग टर्म के लिए अगर सोच रहे हैं बिल्कुल सही से निवेश कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ तक जुड़े रहे, एनालिसिस पसंद आई हो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और यहाँ तक जुड़े रहने के लिए, अपना समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ये इस वीडियो का अंत है। जय हिंद दोस्तों।